प्यारे दोस्तों, एक दफ़ा का जिक्र है कि बसरे में एक औरत रहती थी जिसका एक ही बेटा था। शौहर का इंतकाल हो चुका था। उसका बच्चा बहुत ज़्यादा बीमार हो गया। उसने हर हकीम तबीब से इलाज करवा लिया, मगर बच्चा ठीक होने का नाम नहीं लेता था। अपने देवी देवताओं पर चढ़ावे मन्नतें मांग कर देख लिया। माँ थी ना, और अपने शौहर की निशानी गंवाना नहीं चाहती थी। जिसने भी जिस जगह का पता, जिस हकीम का बताया, वहाँ चली गई, मगर बच्चा किसी सूरत शिफायाब ना हो पाया। अल्लाह की कुदरत की उसे एक दिन एक शख्स मिला जो मुसलमान था और बगदाद वाले का मुरीद था। उसने औरत से कहा कि अपने बच्चे को बगदाद ले जाओ। औरत ने कहा कि क्या वहाँ कोई हकीम है? वो बोला, हकीमों का हकीम है। कोई तबीब है? उसने कहा, तबीबों का तबीब है। बोली, उधर कोई बुजुर्ग है? उसने कहा, हाँ, पीरों का पीर है। औरत बोली, उसका नाम पता बता दो, मैं वहाँ ज़रूर जाऊँगी। वो शख्स कहने लगा, बगदाद में मगरिब की तरफ चली जाना, वहाँ तुम्हें एक आस्ताना मिलेगा, वहाँ चली जाना, और बुज़ुर्ग का नाम है अब्बुल वफ़ा। वहाँ जहाँ कर कहना, बाबा जी बड़ी दूर से आई हूँ, मगर वो बुज़ुर्ग ज़रा जलाली हैं, वो ऐसे तुम्हारी बात नहीं सुनेंगे, मगर तुम उनकी मिन्नतें करना, बाजू पकड़ लेना कि मेरी फरियाद सुनो, फिर वो शायद तुम्हारी तरफ ध्यान कर ले तो रो पड़ना, उन्हें बताना कि मेरा बच्चा बीमार है, दुआ कर दें, और अगर उन्होंने दुआ कर दी तो तुम्हारा बच्चा लाजमी सेहतयाब हो जाएगा। इस यकीन पर वहाँ चली जाओ। कहते हैं वो औरत बगदाद आ गई। लोगों से पूछा कि अब्बुल वफ़ा का आस्ताना कहाँ है? लोगों ने बताया कि फ़लाँ जगह चली जाओ, पर वो बुज़ुर्ग तो किसी से बात नहीं करते। उसने कहा, वो बात करे ना करे, बस मुझे पता बता दो, मैं खुद उनसे बात कर लूँगी। औरत ढूंढते ढूंढते बिला आखिर उस जगह पहुंच गई और जैसे ही उसने आस्ताने के अंदर कदम रखा, अभी एक कदम अंदर था और एक कदम अभी बाहर था कि बच्चे ने आखिरी हिचकी ली और दम तोड़ दिया। वो औरत आई थी दोस्तों दुआ करवाने बच्चे के लिए, मदद मांगने, और अभी एक कदम ही अंदर रखा था और दूसरा दरवेश की दहलीज के बाहर था कि बच्चा ही मर गया। वो औरत बड़ी बहादुर थी, फिर भी हार नहीं मानी, आगे बढ़कर दरवाज़ा खटखटाने लगी। वो अल्लाह के बुजुर्ग बाहर आए तो औरत चीखते हुए कहने लगी कि बाबा, मैं तो आई थी जहां आस्ताने पर बच्चे की सेहतयाबी और लंबी उम्र की दुआ करवाने, मगर मेरा बच्चा तुम्हारे आस्ताने पर मर गया है, तुम्हारे आस्ताने पर मरा है तो मैंने तुमसे ही लेना है। मैं मुर्दा नहीं, इसे जिंदा लेकर जाऊंगी। मैं जिंदा लेकर आई थी तो जिंदा लेकर जाऊंगी, ऐसे नहीं जाऊंगी। मैं तो तुम्हारे पास आस लेकर आई थी बाबा, बच्चा बीमार था, ये बच्चा रास्ते में नहीं मरा, मरा है तुम्हारी दहलीज पर। मुझे नहीं पता, मुझे ये बच्चा मुर्दा नहीं लेकर जाना, मैं लेकर जाऊंगी तो जिंदा लेकर जाऊंगी तुमसे अपना बच्चा, वरना यहाँ से नहीं जाऊंगी। बुजुर्ग औरत की बात पर एकदम चौंक गए।
उन्होंने बच्चे को देखा, बच्चे में कोई सांस बाकी ना थी। बुजुर्ग कहने लगे, बच्चे, ज़बान में से निकला हुआ कौल, कमान से निकला हुआ तीर और जिस्म से निकली हुई रूह कभी वापस नहीं आती। मेरे अल्लाह की जो मर्जी, तुम बस सब्र करो और वापस चली जाओ। ये कहकर बुजुर्ग अंदर चले गए और दरवाज़ा बंद कर लिया। औरत ज़ोर ज़ोर से दरवाज़ा पीटने लगी कि मैं नहीं जाऊंगी जब तक मेरा बच्चा ज़िंदा वापस नहीं लौटाओगे। बाबा बाहर निकलो और मेरी मदद करो। मैंने तो तुम्हारे बारे में बहुत सुना था बाबा जी, मैं तो बसरे से अपना बच्चा ज़िंदा लेकर यहाँ आई थी। मेरा बच्चा तुम्हारी दहलीज पर मरा है, मैंने खाली वापस नहीं जाना, मैं ज़िंदा लेकर जाऊंगी। दोस्तों, वो दरवाजे पर अपना सर मारने लगी, हत्ता कि उसका मादा लहू लुहान हो गया। कुछ ही देर गुजरी होगी कि इतने में एक छः साल का बच्चा खेलते खेलते आस्ताने में दाखिल हुआ। उसने औरत को रोते पीटते टकरे मारते देखा तो पूछने लगा कि अम्मा तुम क्यों रो रही हो, क्या माजरा है? औरत ने माथा पीटना बंद करके बच्चे को देखा और रोते हुए कहने लगी कि बेटा, मेरा बेटा तुम्हारी ही उम्र का है, बीमार था। मैं इन बुजुर्ग के पास दुआ की नीयत से ये आस उम्मीद लेकर आई थी कि मेरे बच्चे को शिफा मिलेगी, मगर मेरा बेटा यहाँ आते ही दुआ से पहले ही मर गया है और बुजुर्ग मेरी बात नहीं सुन रहे, अंदर जाकर कुंडी लगा ली है। मैंने मैंने ऐसे नहीं जाना, इनसे अपना बच्चा जिंदा लेकर जाऊंगी, वरना यहीं सर पीट पीट कर यहीं मर जाऊंगी। वो बच्चा चुप करके सभी बात को सुनता रहा, जिसकी अपनी उम्र अभी सिर्फ छह साल थी। वो बोला कि अम्मा, फिर इन बुजुर्ग ने तुम्हें कोई जवाब नहीं दिया, कुछ कहा नहीं? कहने लगी, सिर्फ इतना कहा, जिस्म से निकली रूह वापस नहीं आती, सब्र करो और वापस चली जाओ। पर मैंने बुजुर्ग से ही अपना बच्चा वापस लेना है, मैंने ठान ली है। ये कहकर फिर उसने दरवाजे पर टक्करें मारना शुरू कर दी। दोस्तों, बच्चे में औरत का बाजू पकड़ा और बोला कि अम्मा तुम टकरे मत मारो, वो देखो तुम्हारा बच्चा मरा नहीं, जिंदा है, गौर से देखो, वो हरकत कर रहा है, सांस ले रहा है। वो औरत एकदम चौंक गई। वो फौरन बच्चे के पास आई, उसके चेहरे से कपड़ा हटाया तो बच्चा जिंदा था और आंखें खोलकर अपनी माँ को देख रहा था। वो औरत गुस्से में वापस मुड़ी, दरवाजे पर आई और ललकार कर कहने लगी, बाबा जी बाहर आओ, बड़े तुम वली बने फिरते हो, मेरा बच्चा मरा नहीं, जिंदा है, देखो बाहर आकर मेरा बच्चा जिंदा है। बुजुर्ग औरत की ये बात सुनकर हैरान हुए, सोचने लगे कि ये कैसे मुमकिन है, अभी तो ये रो रही थी और बच्चे की तो सांस नहीं चल रही थी, बच्चा तो मर चुका था, अभी ये क्या बोल रही है। बुजुर्ग ने दरवाज़ा खोला और बाहर आ गए। बाहर देखा तो वो छह साल का बच्चा भी बाहर खड़ा था। बुजुर्ग औरत के बच्चे के पास आए, देखा कि बच्चा तो वाकई जिंदा है, आंखें खोले लेटा है। बाबा जी ने छह साल के बच्चे की तरफ देखा तो बच्चा मुस्कुरा रहा था। बाबा जी फौरन अंदर गए और अंदर से लाठी उठा लाए, बच्चे की तरफ भागे। छह साल का बच्चा आगे भागने लगा और पीछे ये बुजुर्ग लाठी लेकर दौड़े और कहने लगे, ठहरो तुम, अरे तुम अल्लाह की लिखी तकदीर से खेल रहे हो, ठहरो तुम्हें मैं बताता हूँ। अब आगे आगे दोस्तों बच्चा दौड़ता जा रहा है और पीछे उसके बुजुर्ग लाठी लिए दौड़ रहे हैं। ठहरो तुम्हें मैं बताता हूँ, अल्लाह की तकदीर से खेलने वाले ठहरो मैं बताता हूँ। बच्चा दौड़ते दौड़ते कब्रिस्तान में दाखिल हो गया दोस्तों, और वहाँ रुककर ऊंची आवाज़ में कहने लगा, क्या है कब्रों वालों, ये बाबा मुझे लाठी से मारना चाहता है, मेरी मदद करो। अभी उस बच्चे ने दोस्तों इतना ही कहा होगा कि कब्रों में से तीन सौ मुर्दे बिना कफन कब्रों से निकल आए और बाबा जी की राह में दीवार बनकर खड़े हो गए। बाबा जी ने जब ये मंजर देखा तो वहीं कपकपी तारी हो गई, लाठी फेंकी, अपना सर ताज़ीमन झुका लिया और कहने लगे कि तुम जानो और अल्लाह जाने, मैं तुम्हारे रुतबे को पहचान न सका, मैं तुम्हारे रुतबे तक नहीं पहुंच सका और ना ही अल्लाह के दिए तुम्हें इस रुतबे को समझ सकता हूँ। दोस्तों आप जानते हैं वो छः साल का बच्चा कौन था? इस बच्चे का नाम दोस्तों अब्दुल कादिर जिलानी था और आगे चलकर वो गौसे आज़म रहमतुल्लाह अलैह के लक़ब से मशहूर हुए। और वो बुज़ुर्ग उनके नाना हज़रत सैयद अब्दुल्ला सोमई रहमतुल्लाह अलैह थे। और दोस्तों ये वाक़या मुख्तलिफ़ किताबों में मौजूद है। दोस्तों वली अल्लाह चाहें तो तकदीर बदल देता है, जैसा कि अलामा इकबाल ने फरमाया कि निगाहें मर्द मोमिन से बदल जाती हैं तकदीरें। दोस्तों बाज़ वक़ात करामत औलिया के मामले में शैतान के वसवसे में आकर करामात को अकल के तराजू में तोलने लगता है और यूं गुमराह हो जाता है। याद रखिए, करामत कहते ही उस बात को हैं जो अकलन मुहाल यानी ज़ाहरी असबाब के ज़रिए उसका होना नामुमकिन हो, मगर अल्लाह अज़्ज़ की अता से औलिया अकराम से ऐसी ऐसी बातें बसा वक़ात साबिर हो जाती हैं। नबी से कबलस आलान नबूवत ऐसी चीज़ें ज़ाहिर हों और ख़ास कहते हैं, और ऐलान नबूवत के बाद साबिर हों तो मौजज़ा कहते हैं। आम मोमिनीन से अगर ऐसी चीज़ें ज़ाहिर हों तो इसमें या ऊनत या वली से ज़ाहिर हों तो करामत कहते हैं। नेज़ काफिर या फासिक से कोई खर्क आदत ज़ाहिर हो तो उसे इस्तदराज कहते हैं। प्यारे दोस्तों, हम ये उम्मीद करते हैं कि आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो इसे LIKE करते हुए अपने दोस्तों में ज़रूर शेयर कीजिएगा और कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार ज़रूर कीजिएगा। आपके कमेंट हमारे लिए बड़ी अहमियत के हामिल हैं। जाते जाते कंफर्म ज़रूर कर लें कि आपने हमारा चैनल islami akhlaq SUBSCRIBE कर रखा है, और अगर नहीं किया तो अभी हमारा चैनल SUBSCRIBE करते हुए बेल आइकन को क्लिक कर दें ताकि हमारी आने वाली मज़ीद वीडियोस का नोटिफिकेशन बर वक्त आपको मौसूल होता रहे। अपना बहुत ख्याल रखिएगा और उनका भी जिनका कोई ख्याल नहीं रखता। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें ईमान पर मौत दे। आमीन सुम्मा आमीन। अगली वीडियो में आपसे दोबारा मुलाकात होगी, तब तक के लिए अल्लाह निगहबान।